जय माता दी, राधे राधे, हर हर महादेव। आप सभी बहनों को, माताओं को और बेटियों को हरतालिका तीज की बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएँ। सभी का सुहाग बना रहे, माँ पार्वती हम सब पर अपनी कृपा बनाए रखें, ऐसी हमारी महादेव से प्रार्थना है। माँ पार्वती हमारे सुहाग की, धर्म कर्म की रक्षा करें, सौभाग्य बना रहे, स्वास्थ्य बना रहे, हमारे संतान की रक्षा करें, ऐसी हम महादेव और माँ पार्वती से प्रार्थना करते हैं। यह जो व्रत होता है हरतालिका तीज का, यह भादो महीने में शुक्ल पक्ष की तृतीया को आता है। तो हमें पूजा सामग्री एक दिन पहले ही एकत्र कर लेनी चाहिए। इस तरह से साफ बेलपत्री ले लें, उनको धोकर रख लें, डंडियों को तोड़ लें। पूजा सामग्री मैं आपको दिखा रही हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और कॉपी पेन लेकर बैठिएगा। मैं एक एक चीज़ बताऊँगी, पूरी पूजा की विधि बताऊँगी, आपको पूजा कैसे करनी है। भादो महीनों के शुक्ल पक्ष की जो तृतीया होती है ना, उस पर हरतालिका तीज मनाई जाती है। इस दिन व्रत किया जाता है। महिलाएं पति की लंबी आयु, अखंड सौभाग्य, उन्नति और अपने परिवार की सुख समृद्धि के लिए इस व्रत को करती हैं। कुंवारी कन्याएं अपने मनचाहा वर पाने के लिए, सोग्य वर के लिए ये व्रत करती हैं। तो इस दिन हमें अपने हाथों पे मेहंदी लगा लेनी चाहिए और ये पूजा ना आप चौकी लगा कर करें, आप किसी मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। और ये पूजा ना संध्या काल में की जाती है, यानी प्रदोष काल में की जाती है। तीन पहर की पूजा की जाती है, कोई लोग चार पहर की, पांच पहर की भी करते हैं। और यह पूजा ना, ये वाला जो व्रत होता है हरतालिका तीज का, ये राजस्थान में और ये बिहार में, झारखंड में, उत्तर प्रदेश में बहुत जगह किया जाता है। तो हर क्षेत्र की ना अलग-अलग पूजा होती है। पूजा वही होती है जो हम शंकर भगवान की सावन के महीने में, प्रदोष के व्रत में, त्रयोदशी के व्रत में और शिवरात्रि पर पूजा करते हैं, वैसे ही ये पूजा की जाती है। तो माता रानी पर हमें सोलह श्रृंगार चढ़ाना होता है। सोलह श्रृंगार में क्या-क्या चढ़ाया जाता है, सोलह श्रृंगार की क्या सामग्री होती है, उस श्रृंगार का क्या करना चाहिए, वो वीडियो मैंने चैनल पर दी हुई है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँ, दे दूँगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। माता के श्रृंगार का हमें क्या करना चाहिए, हमें अपनी सासू माँ को ये श्रृंगार का सामान देना चाहिए। सास नहीं है तो आप ननद को दे सकते हैं, जेठानी को दे सकते हैं। घर में देवरानी है तो उनको देंगे, लेकिन वो आपके पैर छुएंगी, आप उनके पैर नहीं छुएंगी। और हमें भगवान को ना मिष्ठान बनाकर घर में चढ़ाने चाहिए, गुंजिया, मठरी, मिठाइयाँ बनाएं, लड्डू बनाएं। इसमें ना भगवान को जो भोग लगाते हैं ना, चूरमे के लड्डू का भी भोग लगाया जाता है, चूरमा भी चढ़ाया जाता है। खूब अच्छे अच्छे पकवान बनाए जाते हैं, घर में ही पकवान बनाकर चढ़ाएं। सोलह सामग्री जो होती है ना श्रृंगार की, वो माता रानी को भी चढ़ाएंगे और आप भी सोलह श्रृंगार करेंगे। तो सोलह श्रृंगार में क्या-क्या सामान होता है आप देख रहे हैं, चूड़ियाँ हैं, बिंदी है, आलता है, सिंदूर है, मेहंदी है, सभी आपको ना पायल, बिछुए, गजरे, बालों में फूल लगाने हैं।
पूरा आपको श्रृंगार करना चाहिए और ये श्रृंगार का सामान आपको देना भी चाहिए। जो भी आपके पास हो सामान अवेलेबल वो आपको ज़रूर देना चाहिए। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ सोलह श्रृंगार और फिर मैं आपको पूजा विधि बताऊंगी। माँ पार्वती ने ये व्रत शंकर भगवान को वर रूप में पाने के लिए व्रत किया था और इसकी मैं पूरी कहानी बताऊंगी, कथा बताऊंगी, सुहाग के सामान का क्या करना चाहिए, सुहाग कैसे लेना चाहिए। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको एक वीडियो में पूरी संपूर्ण जानकारी मिलेगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये पूजा ना प्रदोष काल में ही करनी चाहिए। इस व्रत को जब रखा जाता है ना तो तीज में ही रखा जाता है और इसका पारण चतुर्थी में होता है। तो शादी के बाद अगर आप पहला तीज कर रही हैं तो अच्छे से नियम पता करके ही इस व्रत को करना है, क्योंकि जिस तरह आप पहला व्रत रखेंगे ना उसी प्रकार आपको हर साल ये व्रत करना होगा। इस व्रत को एक बार रखा जाता है तो हर साल रखना होता है, छोड़ नहीं सकते। इस व्रत को अगर आपको ना आपको पूरी श्रद्धा और भाव से रखना चाहिए। अगर आप बीमार हैं, परेशानी है कोई, तो किसी वजह से आप ये व्रत छोड़ रही हैं तो फिर आप ये व्रत अपनी सास को या अपनी बहू को या अपनी देवरानी को, किसी को इस व्रत को देना होता है। ये बहुत ही फल देने वाला व्रत होता है। महादेव बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं, प्रसन्न हो जाते हैं। तो मैं ये आपको जो मेरे गमले में शिवलिंग रखा हुआ है ना, तो मैं ये पूजा आपको वहाँ करके दिखा रही हूँ। आपको ये पूजा चौकी पर करनी है। आपको ना एक चौकी पर केले के पत्ते बांध लें, चौकी पर कपड़ा बिछाएं, उस पर फिर चारों तरफ ना चारों कोनों पर एक केले के पत्ते बांधकर और उस पर कपड़ा बिछाकर इस तरह से फिर आप एक कलश की स्थापना करें। कलश की स्थापना कैसे की जाती है वो भी आपको हमारे चैनल पर मिलेगी कि आप कलश के नीचे चावल बिछाएं, फिर एक कलश रखें, उसमें सुपारी, हल्दी की गांठ, सिक्का ये सब डालकर कलश में और आम के पत्ते लगाकर उसके ऊपर नारियल रखें, नारियल में कलावा बांध दें। इस तरह से आप स्थापना करेंगे। एक पान के पत्ते पर पीले चावल रखेंगे और फिर वहाँ पर आप माता गौरी और गणेश जी की स्थापना करेंगे। माता गौरी और गणेश जी की ना आप सुपारी पर भी स्थापना कर सकते हैं। अगर आप भगवान को ना मिट्टी से बनाते हैं शिवलिंग से परिवार को तो बहुत ही अच्छी बात होती है। अगर नहीं बना पाते हैं तो आप तस्वीर रखकर पूजा कर लीजिए। जो हमारी कामकाजी बहन बेटियां हैं, उनके पास समय नहीं है, तो वो तस्वीर रख के पूजा कर लें। और जब शिवलिंग बनाएंगे ना मिट्टी से तो फिर आप उनकी पूजा करें, उनका विसर्जन किया जाता है। तो इतना समय नहीं होता है और शहरों में ना विसर्जन करने के लिए भी गंगा नदियाँ ये सब नहीं मिल पाती हैं, तो आप तस्वीर रख के पूजा कर लें। शंकर भगवान को ना आप स्नान कराएं, ओम नमः शिवाय बोलते रहें और फिर आप एक दीपक प्रज्वलित कर लें, धूप जला लें और तीन बार जल घुमा दें। जब आप दीपक जलाएंगे, धूप जलाएंगे ना, फिर तीन बार ऐसे जल को घुमा देना चाहिए। उससे क्या होता है ना, हमारा हम साथ के साथ ना पवित्रीकरण करते रहते हैं, क्योंकि कई तरह के हाथ लगते हैं नारियल में, पूजा पाठ के सामान में सब लोगों के, तो हमें उस तरह से करना होता है। फिर हम भगवान को कुमकुम लगाएंगे, शंकर भगवान को सफ़ेद चंदन अर्पण करेंगे, पुष्प चढ़ाएंगे, गणेश भगवान को दुर्वा घास चढ़ाएंगे, बेलपत्री चढ़ाएंगे, माला पहनाएंगे, समय की पत्तियां चढ़ाएंगे। आपके पास जो भी फोटो चित्र है ना, आप उस पर फूल चढ़ाएँ, अक्षत चढ़ाएँ, मोली चढ़ाएँ, गणेश भगवान को ना और गौरी माता को, शंकर भगवान को, ये सब चीज़ें आपको चढ़ानी होंगी। जनेऊ चढ़ाएंगे गणेश भगवान को और शंकर भगवान को। नारियल चढ़ाएंगे, नारियल को आप पहले ही शुद्ध कर लें जल से धोकर, फिर ऊपर एक मोली बांध लें, रोली का टीका लगा लें, तब चढ़ाएं। प्रसाद चढ़ाएं, जो भी आपने प्रसाद बनाया है, फल फूल जो भी हैं, गणेश भगवान को, गौरी माता को चढ़ाएं। और आप ना बोलते रहें उनको, जब भी सामान चढ़ाएंगे ना, जो भी आप चढ़ाते हैं, बेलपत्री, समी का पत्र चढ़ाते हैं, कनेर के फूल चढ़ाते हैं, माला चढ़ाते हैं, तो आप ना उनको जब भी अर्पित करते हैं सामान, तो आप उन ओम नमः शिवाय बोलते रहें और बोलते रहें कि देवताओं को सभी को जब भी हम चढ़ाएंगे कि देवता हमारी पूजाओं को स्वीकार करें, हमारे सामान को स्वीकार करें। फल भी चढ़ाएं, पान सुपारी लौंग चढ़ाएं, सुहाग का सामान चढ़ाएं, साड़ी, अगर आपके पास साड़ी नहीं है तो आप चुनरी के ऊपर सुहाग का जो भी सामान आपके पास हो, बिंदी, मेहंदी, चूड़ियाँ, ये सब आप चढ़ाएं। उसके बाद ना जब सामान की ये सब चढ़ा देंगे और फल मिठाई चढ़ा देंगे, तब आप कथा सुनेंगे और फिर आपको ना कपूर से आरती करनी होगी। पहले आप दीपक जला लेंगे, लेकिन बाद में आप कपूर से आरती करेंगे। और रात को ना बारह बजे तक आपको जागरण करना चाहिए। इस दिन ना जागरण जरूर कर किया जाता है, तो सारी रात ना कर सकें क्योंकि व्रत भी होता है, कमजोरी भी आ जाती है, थोड़ा सा इसमें कुछ खाया पिया नहीं जाता है, तो आप बारह बजे तक कर लें। आप बीमार हैं या आप गर्भवती हैं, प्रेग्नेंट हैं या आप कामकाजी हैं, तो आप थोड़ा फल वगैरह ले सकती हैं, क्योंकि फिर आप अगले दिन काम नहीं कर पाएंगी, तो इसलिए थोड़ा बहुत ले लें। वैसे ये व्रत ना निर्जल ही किया जाता है। और आप भगवान को ना दक्षिणा चढ़ाएंगे। अंत में अक्षत हाथ में लेंगे, पुष्प लेंगे और अपनी कामना को बोलेंगे, अपनी गलतियों की क्षमा मांगते हुए गौरी भगवान, गणेश भगवान के गौरी माता और गणेश भगवान के ऊपर छोड़ देंगे। और हम उनसे पूज प्रार्थना करेंगे कि हमारी पूजा में कोई भी हमसे कमी वैसी हो गई होगी, ज़्यादा किसी चीज़ को हमने चढ़ा दिया होगा, या हमारे मंत्र बोलने में, पूजा करने में जो भी हमसे कोई गलती भूल चूक हो गई होगी, उसको हमें क्षमा करें। इसलिए बाद में इस तरह से पुष्पांजलि दी जाती है। तो ये मैं आपको बताया है कि आप बहुत ही सरल तरीका मैंने आपको बताया है कि आप किस तरह से पूजा करेंगे। ये हरतालिका जो व्रत होता है ना, ये माता पार्वती ने शंकर भगवान को वर रूप में पाने के लिए इस व्रत को अपने घर से उनकी सहेलियां उनको ले गई थीं और उन्होंने एक गुफा में रहकर शंकर भगवान की पूजा की थी। तो तब इतने सारे सामान नहीं होते थे, तो उन्होंने फूल और पत्तियों से भगवान का इस तरह से पूजा की थी ना, जल चढ़ाया था भगवान को, फूल पत्तियां चढ़ाई थी और निराहार रहकर ये आप उन्होंने चौबीस घंटे का ये व्रत किया था। तो इस तरह से आप भी पूजा कर सकते हैं। गणेश भगवान को दुर्वा घास चढ़ाना ना भूलें और शंकर भगवान को बेलपत्री, समी का पत्र मिल जाए, आपको अपराजिता का फूल मिल जाए, अगर आपको कनेर का फूल मिल जाए तो वो आप भगवान को ज़रूर चढ़ाएं। आपको सफ़ेद अकौआ मिल जाए, जो आक कहते हैं, जैसे धतूरा मिल जाए, ये सब भगवान की पूजा में यही सब चीज़ें लगती हैं। तो फल फूल में आप जैसे कदलिया, जो भी फल आप चल रहे होते हैं ना मौसम के हिसाब से, आपको वो भी चढ़ाने होते हैं। तो इस तरह से आपको पूजा करनी होती है हरतालिका तीज की। हरतालिका तीज की, हरियाली तीज की और जो प्रदोष काल में पूजा की जाती है वो इसी तरह से होती है। तो आप तीन, तीन पहर की पूजा ना कर सकें तो एक बार आप सुबह प्रातःकाल अपने व्रत का संकल्प लें, तब भगवान की पूजा करें और शाम को प्रदोष काल में व्रत जरूर करें। I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
माँ पार्वती की कृपा आप सब पर बनी रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव।